दोस्तों यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको लेकर आया हूँ हिसार में स्थित लाट की मस्जिद। यह जो लाट की मस्जिद है, ये फ़िरोज़ शाह का जो किला है, उसके अंदर ये मौजूद है। तो बात करते हैं लाट की मस्जिद के बारे में। इस मस्जिद का जो निर्माण है, वो फ़िरोज़ शाह तुगलक ने इसका निर्माण करवाया था। और ऐसा माना जाता है कि इसका जो निर्माण है, वो तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी के बीच में इसका निर्माण किया गया था, ऐसा माना जाता है। जो फ़िरोज़ शाह तुगलक है, वो दिल्ली का सुल्तान था, उन्होंने इस मस्जिद का निर्माण करवाया। और ये जो लाट की मस्जिद है, ये लाल बलुआ पत्थरों से इसका निर्माण किया गया है। और ये जो मस्जिद है, ये स्तंभों और पिलरों पर आधारित है। और इस मस्जिद के पास में एक स्तंभ है, जिसे हम लाट कहते हैं, और इसी के आधार पर इसका नाम लाट की मस्जिद रखा गया है। और यहाँ पर अगर आप देखें, एक हॉल इसमें बनाया गया है साइड में अगर आप देखें, और पूरा जो हॉल है वो पिलरों या स्तंभों के ऊपर आधारित है। तो यहाँ पर अक्सर कुछ प्रार्थनाओं के लिए इस हॉल का निर्माण किया गया था और कई बार इसको दीवाने आम भी इसको कहा जाता है। और यहाँ पर एक तख्त बनाया गया है। इसको तख्त पे अक्सर यहाँ पर सुल्तान बैठा करता था, फ़िरोज़ शाह तुगलक, और यहाँ पर बैठकर वो निर्णय लिया करता था। और ऐसा माना जाता है कि जब भी निर्णय अगर वो गलत लेंगे तो इस तख्त के नीचे एक कुआँ था, अगर गलत निर्णय सुल्तान लेगा तो ये तख्त गिर जाएगा और वो जो सुल्तान है वो कुएँ में गिर जाएगा। ऐसी मान्यता है, ऐसा माना जाता है, ये धारणा बनाई गई है कि ऐसा होता था। और ये जो पूरा जो हॉल आपको नज़र आ रहा है, ये अगर आप देखें 21 फुट चौड़ा है और 80 फीट इसकी लंबाई है। पूरा जो हॉल है ये पिलरों या स्तंभों के ऊपर आधारित है। और जो पिलर आप देख रहे हैं यहाँ पर बड़ी बारीकी से नक्काशी की गई है। तो उस समय की वास्तुकला का ये हमें दर्शन करवाता है एक हिसाब से। तो वहाँ जो वास्तुकला थी तो काफ़ी, और सुल्तान खुद जो फ़िरोज़ शाह तुगलक जिन्होंने इसका निर्माण करवाया था वो अपने आप में एक वास्तुकार था। तो सामने ये जो मस्जिद आपको नज़र आ रही है, इसको लाट की मस्जिद कहा जाता है। ये जो पिलर आपको नज़र आ रहा है, इसके आधार पे ये जो लाट आपको दिख रही है, इसके आधार पे इसका नाम रखा गया है। और ऐसा माना जाता है कि ये जो लाट है, ये अशोक की लाट थी, जिसे बाद में फ़िरोज़ शाह तुगलक उखाड़ कर लेकर आए थे और यहाँ पर स्थापित कर दिया था। क्योंकि ये जो लाट है, इसको अगर आप धरातल में इसका जो नींव देखें तो इसमें कुछ संस्कृत के लेख लिखे हुए हैं, जिसके आधार पे ऐसा माना जाता है कि ये लाट अशोक की लाट थी, जिसे बाद में उखाड़ कर यहाँ पर लाया गया था। तो पूरा जो ये लाट की मस्जिद का जो पूरा एरिया है, ये लाल बलुआ पत्थरों से इसको बनाया गया है। तो काफ़ी बारीकी से और अच्छा इसको बनाया गया है। और ये जो पूरा हॉल है, इसको दीवाने आम भी इसको कहा जाता है, क्योंकि अक्सर कचहरी यहीं पर लगती थी। तो आज हमने आपके साथ डिस्कस किया जो फ़िरोज़ शाह तुगलक का किला है, उसमें जो लाट की मस्जिद है, उसको मैंने आपको बताया। अगर वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ। तो जल्द ही हाजिर होते हैं किसी नए स्थल पर, बात करेंगे आपके साथ। तो वीडियो अच्छा लगे इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।